Kejriwal पर एक्शन, आप नेताओं ने दिया रिएक्शन। कांग्रेस की पिच पर भाजपा की बैटिंग, Kejriwal गए जेल तो राहुल बन जाएँगे सियासत के क्रिस गेल।
दो नवंबर को जब arvind kejriwal को बुलाएँगे तो ED उनको भी अरेस्ट करके जेल में डाल देगी।
कि arvind kejriwal जी को गिरफ्तार करके जेल में डाला जाए, आम आदमी पार्टी के तमाम बड़े नेताओं को जेल में डाला जाए और आम आदमी पार्टी को खत्म कर दिया जाए।
क्या आम आदमी को टारगेट कर कांग्रेस को जिंदा करना चाहती है भाजपा? क्या भाजपा खत्म करना चाहती है Kejriwal का कुनबा? सोशल मीडिया पर कुछ ऐसे सवाल उफान पर हैं, सब कुछ करने के बाद भी भाजपा खाली हाथ रहेगी, वहीं कांग्रेस की बल्ले बल्ले होगी। फिलहाल आम आदमी पार्टी के नेताओं ने शोर मचा रखा है कि मोदी सरकार दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के मुखिया arvind kejriwal को जेल भेजना चाहती है। जेल भेजने के लिए ED ने arvind kejriwal को नोटिस भेजकर 2 नवंबर को तलब किया है।
आम आदमी पार्टी को खत्म किया जाएगा, आम आदमी पार्टी समाप्त होने जा रही है और भारतीय जनता पार्टी की कोशिश है कि arvind kejriwal जी को गिरफ्तार करके जेल में डाला जाए, आम आदमी पार्टी के तमाम बड़े नेताओं को जेल में डाला जाए और आम आदमी पार्टी को खत्म कर दिया जाए।
दो नवंबर को दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal और आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक arvind kejriwal जी को ED ने समन किया है। हर तरफ से खबर आ रही है कि 2 नवंबर को जब arvind kejriwal को बुलाएँगे तो ED उनको भी अरेस्ट करके जेल में डाल देगी। सीबीआई और ED को मिसयूज करने का किस्सा arvind kejriwal पे नहीं खत्म होगा। arvind kejriwal को जेल में डालने के बाद विपक्ष के जो एक-एक नेता हैं, इंडिया अलायंस के जो एक-एक नेता हैं, उनको भी जेल में डाला जाएगा। arvind kejriwal के अरेस्ट के बाद अगला नंबर हेमंत सोरेन का आएगा, जिनको भारतीय जनता पार्टी झारखंड में नहीं हरा पाती। हेमंत सोरेन के अरेस्ट के बाद अगला नंबर तेजस्वी यादव का आएगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी आरजेडी और नीतीश कुमार की अलायंस को बिहार में नहीं हरा पाती। उसके बाद अगला नंबर पिनराई विजयन का आएगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी केरला में सीपीएम को नहीं हरा पाती। उसके बाद अगला नंबर स्टालिन का आएगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी तमिलनाडु में डीएम को, डीएमके को नहीं हरा पाती। एक के बाद एक, एक के बाद एक भारतीय जनता पार्टी अपनी सीबीआई और ED का प्रयोग करके अपने विपक्ष के सारे नेताओं को जेल में डालने की कोशिश कर रही है। मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को बताना चाहती हूं कि आम आदमी पार्टी के नेता जेल जाने से नहीं डरते हैं, झूठे केसेस से नहीं डरते हैं। हम इस देश के संविधान को बचाने के लिए अपनी आखिरी सांस तक लड़ते रहेंगे।
ED की नोटिस से आम आदमी पार्टी में हल्ला मचा है। सत्येंद्र जैन, मनीष सिसोदिया और संजय सिंह की तरह arvind kejriwal को भी जेल जाना पड़ सकता है। अब सवाल है, आम आदमी पार्टी के नेताओं की घेराबंदी से फायदा किसको होगा, भाजपा को या फिर कांग्रेस को? वैसे आम आदमी पार्टी का उदय ही कांग्रेस पार्टी के विरोध से हुआ। आम आदमी पार्टी ने पहले कांग्रेस से दिल्ली की सत्ता छीनी। पिछले साल पंजाब, गुजरात में पहुंचकर कांग्रेस को करारी चोट मारी, यानी कहीं पर भाजपा को नुकसान नहीं पहुंचाया। लेकिन अब दिल्ली के शराब घोटाले में आम आदमी पार्टी के दिग्गज नेताओं के खिलाफ चल रही कार्रवाई के तमाम अर्थ निकाले जा रहे हैं। अगर ED ने शराब घोटाले में दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को जेल भेज दिया तो 2024 लोकसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी का बैंड बज जाएगा, क्योंकि आम आदमी पार्टी के कई बड़े नेता पहले से जेल में हैं। ED की इस ताबड़तोड़ कार्रवाई का किसको फायदा होगा और किसको नुकसान, इसका आकलन भी शुरू है। सियासी पंडितों का मानना है आम आदमी पार्टी के कमजोर पड़ने पर कांग्रेस की बाजार बनेगी। पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव परिणाम अगर कांग्रेस के पक्ष में आए तो राहुल गांधी की हवा बन जाएगी, वहीं kejriwal का कुनबा धाराशाही हो जाएगा। Bureau report, NTTV Bharat.